नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। महाराष्ट्र की सियासी सत्ता में rashmi thackeray को लेकर कई सारे सवालात खड़े हुए। rashmi thackeray पहली बार सड़कों पर उतरी, किसकी वजह से? बागी विधायकों की वजह से, क्योंकि uddhav thackeray का इस्तीफा हुआ, उनके विधायक शिंदे के साथ चले गए, शिवसेना पार्टी दाव पर लगी हुई है, यानी कि शिवसेना का चुनाव चिन्ह दाव पर लगा हुआ है, वो भी शिंदे के पास जा सकता है। अगर कोर्ट की दलीलें यहाँ पर ज़्यादा समक्ष नहीं आती, शिंदे गुट के खिलाफ नहीं आती, तो वहाँ पर शिंदे गुटबाजी मार सकते हैं। लेकिन अब इन सब से हटकर, जैसे uddhav thackeray ने कुछ दिनों पहले, आपको याद होगा, एक बयान दिया था कि आने वाले वक्त में महाविकास अघाड़ी से ही कोई मुख्यमंत्री बनेगा। उन, उनकी पहले एक भाषा ये रहती थी, एक लाइन ये रहती थी कि पहले शिवसैनिक ही मुख्यमंत्री बनेगा। इसी वजह से 2019 में बात थोड़ी बन नहीं पाई थी बीजेपी और शिवसेना के बीच, क्योंकि बीजेपी चाहती थी फडणवीस सीएम पद पर बने रहें, लेकिन शिवसेना के मुखिया uddhav thackeray चाहते थे कि उनकी तरफ से कोई मुख्यमंत्री बने। वो अपने नाम को लेकर कभी बातें नहीं रखे, लेकिन uddhav thackeray का नाम तब आगे किया जब महाविकास अघाड़ी सरकार बनी और uddhav thackeray ने वो पद संभाला भी। लेकिन सिर्फ पद संभाला ही, काम किया या नहीं किया वो आप अच्छे तरीके से जानते हैं। बात आती है rashmi thackeray की और शरद पवार की। कहा जाता है कि महाविकास अघाड़ी के ज्यादातर फैसले शरद पवार लेते हैं और शरद पवार को पता है कब किसको क्या जिम्मेदारी देनी है। और अगर देखा जाए तो एनसीपी और कांग्रेस को अच्छे से पता है कि बीजेपी और शिंदे को अब टक्कर देनी है, तो भले uddhav thackeray कमजोर है लेकिन उनकी जरूरत उन्हें पड़ेगी। एक ठाकरे नाम जो है वो उनको जरूरत पड़ेगा, शिवसेना का चुनाव चिन्ह उन्हें जरूरत पड़ेगा, तभी यहाँ पर कुछ बात बन पाएगी वापसी की ओर। लेकिन अब सवाल जिस तरीके से खड़े हुए rashmi thackeray को लेकर, पहले तो उनका uddhav thackeray का यह कहना कि पुरुष या महिला बने लेकिन मुख्यमंत्री महाविकास अघाड़ी से बनेगा। और इस समय देखा जाए खुद शिंदे के कई विधायक ऐसे जब uddhav thackeray के साथ थे तो उन्होंने भी ये बात कही थी कि rashmi thackeray अगर महाराष्ट्र की सीएम होती तो शायद और बेहतर राज्य चलता, क्योंकि एक महिला घर को अच्छा चला सकती है, परिवार को अच्छा चला सकती है। बात जब राज्य की आएगी तो राज्य को भी चमका कर रख देगी, वो अपने तरीके से काम करेगी और अपने ऊपर दाग नहीं लगने देगी। तो rashmi thackeray वहां पर कारगर साबित हो सकती हैं। इसी वजह से rashmi thackeray के नाम को आगे बढ़ाया जा रहा था। लेकिन अब गौर करें इन्हीं सब बातों को तो यहाँ पर rashmi thackeray को लेकर क्या शरद पवार की राय यह है कि उनको आगे सीएम फेस बनाया जाए? ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। कयासी लगा रहे हैं हम, जानकारी नहीं दे रहे। क्या rashmi thackeray को सीएम फेस बनाया जाएगा? क्योंकि महाविकास अघाड़ी ने जो मोर्चा खोला था 17 दिसंबर को, वहां पर पहली बार सड़कों पर उतरी हैं। निगम चुनाव भी आ रहे हैं, यानी बीएमसी चुनाव भी नजदीक आ रहे हैं। अब देखना दिलचस्प रहेगा कि rashmi thackeray को वहां पर क्या जिम्मेदारी दी जाती है। अगर वहां पर उनको कुछ जिम्मेदारी दी जाती है तो वहां पर से उनके नाम का ऐलान और उनके नाम की गूंज बहुत दूर तक जाएगी कि उद्धव की पत्नी अब मोर्चा संभाल रही है। लेकिन अगर शरद पवार की कहीं ना कहीं पार्टी से कोई बड़ा चेहरा आगे आता है तो उसमें अजीत पवार और सुप्रिया सुले जैसे नाम हैं। लेकिन आपका क्या मानना है कि rashmi thackeray शिंदे गुट को चैलेंज देकर, फडणवीस को चैलेंज देकर सत्ता वापस महाविकास अघाड़ी की ओर झुकाव में ला सकती है? तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।